एक तार्किक बात अशोक यादव जी ने कही, उस पर मुझे एक बात ज़रूर कहनी है कि नौवीं नौवीं सूची में डाल देते, अनुसूची में डाल देते संविधान की, ताकि न्यायिक समीक्षा से परे हो जाता बिहार का गणना। नहीं, मैं उस बात से सहमत नहीं कि नहीं डाले। गिनती मांग ले रहे हो ना, प्लेन पेपर पर गिनती आ जाए तो भी हम मुख्यमंत्री हम समझ लेंगे हमको कहाँ विकास करना है। अनुसूची क्या करेंगे उसमें? अजब तमाशा है। अनुसूची की क्या मतलब? मान मैं मुख्यमंत्री हूं, मुझे पता लग गया कि भाई इस, इस जातियों की स्थिति ये है, बात खत्म हो गई। उसके बाद मैंने मोबाइल में सेव कर लिया, उसी हिसाब से नीतियां बन जाएंगी। क्या समस्या है उसको सुप्रीम कोर्ट कैसे रोक लेगा? चीजों को उलझाइए नहीं। congress दलितों के पक्ष में है, पिछड़ों के पक्ष में है, ये स्थापित करने के लिए अभी congress को माइल्स टू गो वाली स्थिति है। गांधी परिवार को बहुत दूर तक जाना होगा, तब इस देश का दलित और पिछड़ा इस बात को महसूस करेगा। भारत की राजनीतिक पिछले 50 वर्ष की राजनीति को ध्यान से देखिए। ये देवीलाल, ये मुलायम सिंह, ये शरद यादव, ये लालू प्रसाद यादव, ये नीतीश कुमार, ये सब लोग, mayawati, कांशीराम, ये सब लोग congress से दलित और पिछड़ों का जो मोह भंग हुआ उसी से उपजे ना। इसलिए congress अभी मैं नहीं मानता कि दलितों और पिछड़ों की स्वाभाविक पार्टी हो गई, नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता। उत्तर प्रदेश में पिछड़ों को की गोलबंदी akhilesh yadav के इर्द गिर्द हो सकती है, लेकिन वो प्रमोद तिवारी को और सलमान खुर्शीद को पिछड़ों का नेता नहीं मानेंगे ना। इसलिए congress को अभी और कुर्बानियां देनी होंगी ये स्थापित करने के लिए कि नहीं अब हम बदल गए। वाणी नहीं, कर्म से बदलना होगा, कर्म से। वाणी से बदलना होता तो सभी लोग जो अच्छा बोलना जानते हैं वो सब बदल गए होते। नहीं। दूसरी बात मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए भी कहूंगा, लड़के लड़के के लिए प्रस्ताव आया लड़की की लड़के की शादी का, तो रत्नाकर जी सुनिएगा, है। अब लड़के की अम्मा ने लड़के के बाबूजी से पूछा, सुजाता जी आप भी सुनिए, बड़ा रोचक है। वो लड़के के बाबूजी से पूछा कि भाई बताओ शुक्ला जी की बिटिया पसंद है, कर ले शादी, हाँ बोल दे। बोले मेरा कोई विरोध नहीं है। वो करे विरोध नहीं है, सीधे बोलो ना, हाँ करें कि नहीं करें, नहीं बाद में हमारी जान खाओगे। बोले नहीं मेरा कोई विरोध नहीं, देख लो क्या अगर ठीक चले, सर घर मिल के चले भविष्य में तो देख लो, बाकी तो। अब इस बात का क्या अर्थ निकालें? देश चाहता है ये कहिए कि शुक्ला जी की बिटिया से शादी करनी है कि नहीं करनी है। रत्नाकर जी समझ गए ना? ढेर बुद्धिमानी से आदमी थरूर हो सकता है, राजनेता नहीं हो सकता है, ध्यान रखिएगा। क्या थरूर हो जाएगा, लेकिन मुलायम सिंह नहीं हो सकता, ये जान ली, कल्याण सिंह नहीं हो सकता। वो जहां जाएगा उसकी फोटो खिंचाने वाले लोग रहेंगे, लेकिन भारत की समाज की नब्ज नहीं समझ पाएगा। और कहा जा रहा है कि जी रत्नाकर जी ने भी इस बात को कहा कि हम विरोध में नहीं, ठीक है, लेकिन आपकी पार्टी में भी प्रभु कृपा से कुछ ऐसे वाकशूर हैं जो समय समय पे पलीता लगाते रहते हैं पूरी शिद्दत से। नहीं, अभी जो आपकी वो तेजस्वी महिला सांसद है कंगना रनाउत, क्या उसने कहा था ना कि जात जनगणना कतई नहीं होनी चाहिए, हम इसके खिलाफ हैं। क्या उन, उनको करानी जातगत जनगणना? नहीं ना, उनके आदेश से होनी है नहीं ना। वो अपना सिनेमा देखे, अपना क्षेत्र मंडी देखे, नहीं। अब उनका बयान लेके अगर अशोक यादव आपको घेरेंगे तो कौन रोक लेगा? सुजाता जी समझिएगा, गंभीर बात कह रहा हूं। चार लोगों ने कहा था कि 400 सीट क्यों चाहिए, वो चारों बड़े नेता नहीं, निहायत छोटे लोग थे क्या, लेकिन भाजपा को तो ले डूबे है ना। आपकी तो लंका लगा दी ना उन चारों ने, वो हारे जीते छोड़िए। akhilesh yadav, rahulgandhi, जितने भी लोग थे, वो ममता बनर्जी, उन्हीं चार का कोटेशन लेके दौड़े। और बार बार एक बात और कही जाती है रत्नाकर जी कि विपक्ष ने नैरेटिव मतलब दुष्प्रचार किया, गलत नैरेटिव कर दिया। मैं मान लेता हूं कि त्रिपाठी जी, अशोक यादव ने बहुत ही दुष्प्रचार, गंदा दुष्प्रचार किया, लेकिन मेरा आपसे सवाल जरूर रहेगा जीवन भर कि आप उस वक्त सो रहे थे कि लूडो खेल रहे थे? आपको भी पता था चुनाव चल रहा है, नहीं? तो जब ये गलत नैरेटिव बना रहे थे तो आप सही नैरेटिव बनाने मैदान में क्यों नहीं हुए? आपके पास तो पन्ना प्रमुख है, बूथ प्रमुख थे, आप नैरेटिव क्यों नहीं तोड़ पाए? इस तरह नहीं। जाति की गणना मैं राजीव गांधी के भी उस वक्तव्य से सहमत नहीं हुआ, तब भी, आज भी नहीं। मैं ऐसे सब लोगों से असहमत हूं पूरी तरह सुजाता जी, विनम्रता के साथ, जो ये प्रचार करने की कोशिश करते हैं दबी जुबान से और चाहे खुल्लम खुल्ला कि नहीं जाति की गिनती का मतलब देश जातियों में खंड खंड हो जाएगा। नहीं, ये मूर्खतापूर्ण प्रपंच है, नहीं, ये स्वीकार नहीं। मैंने उदाहरण दिया, हिंदुस्तान में गांव में सबको पास ही आंकड़ा है, गांव में आज भी एक रास्ता है, एकात्मता है, सामाजिकता है, दुख सुख में खड़े होते हैं लोग। त्रिपाठी जी गलत कह रहा हूं क्या? दिल्ली मुंबई का आदमी एक, एक दूसरे के दुख सुख में खड़ा होना हो, लेकिन गांव का आदमी खड़ा हो रहा है।
वहाँ तो जाति, उपजाति, गोत्र तक आइडेंटिफाइड है। अशोक जी गलत तो नहीं कह रहा? सबको पता है। फिर भी आना, जाना, खाना सब है एक साथ। शहर में नहीं है, जाति पहचान नहीं है। इतनी प्रखर जितनी गाँव में, फिर शहर में क्या एकात्मता है? नहीं ना। एकजुटता है? नहीं ना। सारा मारामारी तो शहर में ही है। इसलिए ये तर्क फिजूल है। और जब आप ये कहते हो कि नहीं, देश को जातियों में तोड़ने, छोड़ने, खोड़ने की षड्यंत्र साजिश और कड़े कड़े शब्द लाते हो तो पिछड़े और दलित के मन में कहीं ये बात भी आती होगी कि मेरी गिनती पर ऐतराज। क्यों? मेरी गिनती पर इतना बड़ा ऐतराज? कितने इस देश में धीमर कितने हैं, निषाद कितने हैं, मल्लाह कितने हैं, केवट कितने हैं, ये पता लग जाएगा तो क्या समस्या हो जाएगी? मैं आज तक ये नहीं समझ पाया। बड़े बड़े विद्वान लोग हैं, वो कहते नहीं नहीं, देखिए, राजीव जी ने ये तर्क शुरू किया था। उन्होंने उदाहरण दिया था कि अंग्रेज़ों ने डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी लागू की थी, वो विश्वनाथ प्रताप लेके आए हैं। ये जातियों में बांटना चाहते समाज को। ये तर्क थेतर है, बेकार है। मैं इस बात से सहमत नहीं हो सकता। हम अपने घर के लोगों की पहचान की गिनती कर लें। क्या जाति इस देश की पहचान नहीं, में का हिस्सा नहीं है? है। क्या जात हमारी शादी ब्याह रिश्ते नातों के, के बीच का विषय नहीं है? है। फिर उसको नकारना क्यों चाहते हैं? एक बात ध्यान रखिए, इस देश में आप धर्म बदल सकते हैं कानूनन, जाति नहीं। जाति धर्म से बड़ी सच्चाई है सुजाता जी। भारत के लोक जीवन में धर्म से बड़ी सच्चाई जाति है, उसकी व्याप्ति ज़्यादा है। इसलिए ये इसको कोई बहुत अनर्थकारी चीज़ मानना कि जात की गिनती, ओ राम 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 राम, ये देश विरोधी काम हो गया। नहीं, ये देश हित का काम है। किसी भी समाज में गिनती हो जाए, ये कोई गलत बात है क्या? और इसके लिए इतना राजनीतिक उधम क्यों होना चाहिए? भारतीय जनता पार्टी को लिए मुझे लगता है कि चूँकि वो सरकार में है, इसलिए उसको आज नहीं तो कल स्पष्ट बोलना होगा, हाँ या ना। ये नहीं नहीं गुड्डू की शादी कहीं भी कर लो, मुझे क्या है, मुझे कोई विरोध नहीं, ये भाव नहीं चलेगा। नहीं, आपको एक लाइन लेनी होगी, आप इसके पक्ष में हैं, आप इसके विपक्ष में हैं। अब बीच का रास्ता नहीं कि पक्ष वाले मिले तो इधर झुक गए, विपक्ष वाले उधर। भाजपा सबसे बड़ी पार्टी है देश की, सत्ता में है, इसलिए उसकी जिम्मेदारी ज़्यादा है कि वो देश को ये बताए कि वो इस सबसे सेंसिटिव मुद्दे पर कहाँ खड़ी है, इस तरफ या उस तरफ। धन्यवाद।